हाय गाइस व्हाट्सअप। तो आज की इस video main मैं आपको batane wala hu, अगर आपके जीन्स या लोअर या किसी भी कपड़े का colore nikal chuka है तो आप उसे मात्र दस रुपये में दोबारा से colore कैसे कर सकते हैं और अपने कपड़े को नया जैसा कैसे बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मेरे इस लोअर का colore nikal chuka है, तो मैं इस पर colore करने वाला हूं। तो video कर दीजिए अभी से Like. तो फिर गाइस चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए यहाँ पे गर्म पानी, जैसा कि आप देख सकते हैं, और चाहिए हमें यहाँ पे आधे कटोरी नमक, जो कि आपको आपके घर में ही बड़े ही आराम से आपको मिल जाएगा। और चाहिए हमें यहाँ पे kapdo wala colour. ये मार्केट में अलग-अलग कलर के आते हैं, आपको जिस भी कलर का चाहिए आपको एक बड़े ही आराम से मात्र दस रुपये में मिल जाएगा। ये आपको किराने की शॉप पर या फिर आपको जनरल स्टोर की शॉप पर मिल जाएगा। अगर आपको ये दोनों ही शॉप पर नहीं मिलता है तो आपको केमिकल की शॉप पर ज़रूर से मिल जाएगा कपड़ों के कलर के नेम से। तो अब आपको लेना है एक बर्तन और उसमें लेना है थोड़ा सा पानी और आपको अपने कपड़े को गीला कर लेना है। जिस भी कपड़े पर आप colore करना चाहते हैं आपको उसे थोड़ा सा ही गीला करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसा कि मैं कर रहा हूँ। आपको ज़्यादा भी गीला नहीं करना है, बस आपको थोड़ा सा ही गीला करना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आपको कुछ इस तरीके से अपने कपड़े को गीला कर लेना है। तो कपड़े को गीला करने के बाद अब आपको फिर से एक खाली बर्तन लेना है और उसमें डालना है गर्म पानी। ध्यान रहे आपको बिल्कुल खौलता हुआ पानी चाहिए, जिससे हमारा जो colore है वो पानी में अच्छे से घुल जाए। फिर आपको उस पानी में डालना है आधे कटोरी नमक, जैसा कि आप देख सकते हैं। आपको इसमें डालना है आधे कटोरी नमक और जो नमक को है अच्छे से पानी में घोल देना है, जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको नमक को घोल देना है। तो अब हमें डालना है इसमें kapdo wala colour, जो कि हमने मार्केट से लिया था, जैसा कि आप देख सकते हैं। colore करने से पहले आप अपने हाथों में ग्लव्स या पॉलीथीन पहन लीजिए, क्योंकि यह जो colore है बहुत ही थिक, बहुत ही पक्का colore रहता है। अगर यह colore आपके हाथों में एक बार लग गया तो बहुत ही मुश्किल से यह colore जाता है, लेकिन चला जाता है यह colore. तो अगर आप नहीं चाहते यह colore आपके हाथों में लगे तो आप अपने हाथों पर कुछ पहन सकते हैं, ग्लव्स पहन सकते हैं या पॉलीथीन भी पहन सकते हैं या कुछ भी पहन सकते हैं, जिससे कि यह colore जो है आपके हाथों में ना लगे और आपके जो हाथ हैं वो साफ रहें। तो यह colore मैं पानी में डाल देता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो एक कपड़े को colore करने के लिए इतना colore काफ़ी है। अगर आप ज़्यादा कपड़े colore करना चाहते हैं तो आप पूरा रंग डाल सकते हैं, मतलब पूरा colore इसमें डाल सकते हैं। और colore को बिल्कुल अच्छी तरीके से घोल दीजिए पानी में, जैसा कि आप देख सकते हैं। किसी लकड़ी की सहायता से जो colore है उसको बिल्कुल अच्छी तरीके से घोल दीजिए, ताकि जो हमारा colore है वो अच्छी तरीके से घुल जाए। colore घुलने के बाद अब हमें अपने कपड़े को लेना है और इस colore में अच्छे से डुबो देना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपको अपने कपड़े को उस colore के अंदर डालना है और किसी लकड़ी की सहायता से अच्छी तरीके से दबाना है, ताकि जो हमारा colore है वह कपड़े के ऊपर अच्छे से चढ़े। तो आपको कुछ इस तरीके से लकड़ी की सहायता से इसे अच्छे तरीके से बिल्कुल डुबो देना है। फिर आपको कुछ देर तक इसे ऐसे ही रखे रहना देना है। आप जितनी देर तक इसे ऐसे ही रखे देंगे आपका कलर उतना ही पक्का और उतना ही अच्छा होगा। तो आपको कुछ देर के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है। आप चाहे तो आधे घंटे के लिए या एक घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। करीब आधे घंटे के बाद अब आपको अपने कपड़े को निकाल के धूप में या छाँव में या कहीं भी आप डाल सकते हैं, लेकिन आपको उसे उल्टा करके डाल देना है सूखने के लिए। तो आपको उसे सूखने के लिए डाल देना है और आपका कलर हो गया। तो लोअर सूखने के बाद हमारे लोअर पे कम्प्लीटली कलर हो चुका है। हमारा लोअर एकदम ब्लैक हो चुका है, जैसा हमारा नया लोअर था वैसे ही हो चुका है। पहले हमारे लोअर का कलर कुछ ऐसा था और अब हमारे लोअर का कलर ऐसा हो गया है, एकदम हमारा जो लोअर है वो नया हो चुका है। तो आप भी इस तरह से अपने पुराने kapdo par color करके उन्हें नया जैसा बना सकते हैं। तो अगर आपको video पसंद आई हो तो video को Like करें और ऐसी वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को subscribe करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।